नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताजा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को एक एक करके। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जल्दी से दबा दें ताकि आने वाले सभी नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। cm mamta बनर्जी बोली, चुनाव में बीजेपी एक भी गोल नहीं कर पाएगी, मैं गोलकीपर बनूंगी। जी हां, आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा और टीएमसी के बीच तीखी जुबानी जंग जारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हुगली जिले के शाहगंज में सार्वजनिक सभा के दो दिन बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बुधवार को भारतीय जनता पार्टी पर चौतरफा हमला करते हुए कहा कि आगामी राज्य के विधानसभा चुनाव में बीजेपी एक भी गोल नहीं कर पाएगी। पश्चिम बंगाल में इस साल अप्रैल मई में हाई वोल्टेज चुनाव होने की उम्मीद है। ममता बनर्जी ने कहा कि बीजेपी बंगाल में एक भी गोल नहीं कर पाएगी, मैं विधानसभा चुनाव में गोलकीपर बनूंगी। उन्होंने इस दौरान तृणमूल के चुनावी स्लोगन खेला होबे को भी दोहराया। उन्होंने कहा कि गुजरात बंगाल पर शासन नहीं करेगा, बंगाल ही बंगाल पर शासन करेगा, मोदी बंगाल पर शासन नहीं करेगा। आगे उन्होंने कहा कि कोई भी गुंडा बंगाल पर शासन नहीं करेगा। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने आगे कहा कि ट्रंप से भी खराब दुर्भाग्य PM Modi का और भाजपा का इंतजार कर रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि ट्रंप को अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव जिताने में मदद करने के लिए गए थे। ट्रंप के भाग्य का फैसला हो गया है और उनकी भी किस्मत का फैसला बहुत जल्द ही होगा। मोदी सरकार का बड़ा ऐलान, सौ पीएसयू को बेचकर जुटाए जाने वाले ढाई लाख करोड़ रुपए जनता पर होंगे खर्च। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को निजीकरण पर आयोजित एक वेबिनार में कहा कि बजट 2021-22 में भारत को ऊंची वृद्धि के राह पर ले जाने के लिए स्पष्ट रूपरेखा बनाई गई है। कई सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम घाटे में हैं और कईयों को करदाताओं के पैसे से मदद दी जा रही है। बीमार पीएसयू को वित्तीय मदद देने से अर्थव्यवस्था पर बोझ बढ़ता है। पुरानी परंपरा के आधार पर पीएसयू को बनाए रखना उचित नहीं है। PM Modi ने कहा कि सरकार का काम कारोबार करना नहीं है, सरकार को अपना पूरा ध्यान लोक कल्याण पर लगाना चाहिए। सरकार के पास कई ऐसी संपत्तियां हैं जिसका पूर्ण रूप से उपयोग नहीं हो पाया है या बेकार पड़ी है। सौ परिसंपत्तियों को बाजार में चढ़ाकर ढाई लाख करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। निजीकरण संपत्ति के मौद्रीकरण से जो पैसा आएगा उसे जनता पर खर्च किया जाएगा। PM Modi ने कहा कि इस बजट में भारत को फिर से उच्च विकास के पथ पर ले जाने के लिए स्पष्ट रोड मैप सामने रखा गया है।
नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, सड़क दुर्घटना होने पर वाहनों का रद्द होगा रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस भी होगा कैंसिल। जी हां, आपको बता दें कि बिहार में सड़क हादसों पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सड़क दुर्घटना में दोषी वाहनों का अब रजिस्ट्रेशन रद्द किया जाएगा और साथ ही चालक का लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा। यह परिवहन सचिव संजय अग्रवाल ने फैसला लिया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि सरकार ऑटो और बस में ओवरलोडिंग को लेकर एक विशेष अभियान चलाने वाली है। जिलों में हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ ही फिटनेस जांच अभियान में तेजी लाने के लिए निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ साथ आपको बता दें कि बिहार की सड़कों पर जल्द ही इलेक्ट्रिक से चलने वाली वाहनें दौड़ेगी। पटना वासियों को लग्जरी इलेक्ट्रिक बसों की सहूलियत देने के लिए तैयारी पूरी हो चुकी है। जल्दी इसकी शुरुआत होगी। इसके लिए आठ बसें पटना के फुलवारी शरीफ पहुंच चुकी है और इन आधुनिक इलेक्ट्रिक बसों के बारे में बताया जा रहा है कि यह एक घंटे में रिचार्ज हो जाएगी और फुल रिचार्ज होने पर यह 250 किलोमीटर तक का सफर तय करेगी। कोविड 19 से लड़ाई में गुतरेस ने भारत की नेतृत्व की सराहना की। जी हां, आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र प्रमुख एंटोनियो गुतरेस ने कोरोना वायरस के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में नेतृत्व और वैश्विक बाजार में कोविड 19 रोधी टीकों की आवश्यकता आपूर्ति के प्रयासों के लिए भारत की प्रशंसा की। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने शनिवार को ट्वीट किया कि गुतरेस ने 17 फरवरी को लिखे पत्र में संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षकों के लिए कोविड 19 रोधी टीकों की दो लाख खुराक के भारत की पेशकश के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर के प्रति व्यक्तिगत आभार प्रकट किया। तिरुमूर्ति ने ट्वीट करके संयुक्त राष्ट्र प्रमुख का आभार जताया। उन्होंने बताया कि महासचिव ने कहा है कि वैश्विक महामारी के खिलाफ प्रयासों में भारत एक वैश्विक नेता रहा है। पुडुचेरी में बीजेपी नहीं बनाएगी सरकार, राष्ट्रपति शासन की की गई सिफारिश। जी हां, आपको बता दें कि पुडुचेरी में वी नारायण स्वामी सरकार के गिरने के बाद कयास लगाए जा रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी भी सरकार बना सकती है। हालांकि ऐसी अटकलों को विराम देते हुए केंद्र शासित प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश कर दी गई है। विधानसभा का कार्यकाल पूरा होने में महज तीन महीने पहले नारायण स्वामी सरकार के जाने के बाद अब राष्ट्रपति शासन के दौरान ही विधानसभा चुनाव होने का रास्ता साफ हो गया है। आपको बता दें कि राजनीतिक तौर पर बीजेपी के लिए यह दोहरा झटका है। पहला तो किरण बेदी को उपराज्यपाल पद से हटाने के रूप में लगा था और दूसरा राष्ट्रपति शासन का है। दिल्ली दंगा 2020 में केजरीवाल सरकार ने दंगा पीड़ितों को दिया 26 करोड़ मुआवजा। जी हां, आपको बता दें कि पिछले साल 23 फरवरी 2020 को राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में अचानक दंगा भड़क गया था। उत्तर पूर्व दिल्ली के जाफराबाद के साथ कई अन्य जगहों में रक्तपात, संपत्ति विनाश, दंगों और हिंसक घटनाओं आदि हुई थी।
दिल्ली के इस दंगे में तिरपन के लगभग लोग मारे गए थे और सैकड़ों लोग लापता हो गए थे। इस दंगे की शुरुआत उत्तर पूर्वी दिल्ली के जाफराबाद में हुई थी। आपको बता दें कि दिल्ली में हुए दंगों को लेकर दिल्ली सरकार की ओर से दंगा पीड़ितों को 26 करोड़ रुपए से अधिक मुआवजा लोगों में बांटा गया है। दिल्ली सरकार की ओर से अभी तक 2020 दंगा पीड़ितों में 26 करोड़ से ज्यादा लोगों को मुआवजा दिया गया है। दंगे में जान गंवाने वालों के चौवालीस परिवारों को कुल चार दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए का मुआवजा दिया जा चुका है। हिंसा के दौरान घायल होने वाले 233 पीड़ितों को कुल एक करोड़ पचहत्तर लाख चालीस हजार रुपए का मुआवजा दिया गया है। मेड इन इंडिया लैपटॉप और टैबलेट के लिए सरकार की बड़ी घोषणा, आईटी हार्डवेयर के लिए पीएलआई स्कीम मंजूर। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आईटी हार्डवेयर के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन यानी पीएलआई योजना को मंजूरी दी है। योजना में आईटी हार्डवेयर की मूल्य श्रृंखला में घरेलू उत्पाद को बढ़ावा देने और बड़े पैमाने पर निवेश आकर्षित करने के लिए उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन का प्रस्ताव किया गया है। प्रस्तावित योजना के लक्षित क्षेत्र में लैपटॉप, टैबलेट और ऑल इन वन पीसी और सर्वर शामिल हैं। योजना के तहत पात्र कंपनियों को चार वर्षों की अवधि के लिए लक्षित क्षेत्र के अंतर्गत और भारत में निर्मित उत्पादों के लिए कुल वृद्धिशील चार प्रतिशत से दो प्रतिशत या एक प्रतिशत की प्रोत्साहन राशि देने का प्रस्ताव किया गया है। आपको बता दें कि यह आत्मनिर्भर भारत के तहत विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र है, क्योंकि वर्तमान में इन वस्तुओं के लिए भारत दूसरे देशों से आयात करता है। प्रस्तावित योजना की चार वर्षों के लिए कुल लागत लगभग सात हजार तीन सौ पचास करोड़ रुपए है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि अगर किसान केंद्र की पेशकश पर विचार करे तो सरकार बातचीत को तैयार। जी हां, आपको बता दें कि कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों को केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि अगर वे इन कानूनों को डेढ़ साल तक स्थगित रखने और इस दौरान संयुक्त समिति के मतभेद को सुलझाने की केंद्र की पेशकश पर विचार करें तो सरकार आंदोलन कर रहे किसानों के साथ बातचीत करने को तैयार है। सरकार और किसानों का प्रतिनिधित्व करने वाले संगठनों के बीच अभी तक ग्यारह दौर की बातचीत हो चुकी है और अंतिम बातचीत 22 जनवरी को हुई थी। इसके बाद 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के दिन राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में किसानों की ट्रैक्टर परेड में हुई हिंसा के बाद दोनों पक्षों में बातचीत बंद हो गई। इसके बाद आपको बता दें कि वे भारतीय किसान यूनियन नेता राकेश टिकैत की धमकी के संबंध में पूछे गए सवाल का जवाब दे रहे थे। आपको बता दें कि टिकैत ने चेतावनी दी है कि अगर कानूनों को वापस नहीं लिया गया तो 40 लाख ट्रैक्टरों के साथ संसद तक मार्च निकाला जाएगा। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दी गई जानकारी से अगर आप संतुष्ट है अथवा नहीं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जय हिंद।